नमस्कार दोस्तों ममता की रसोई में आपका स्वागत है मैं ममता दूबे आज बनाने जारी हूँ भिंडी की सबजी आप सोच रहे होंगे कि भिंडी की सबजी कौन सी खास होती है यह तो सभी बनाते हैं पर बिल्कुल अलग तरीके से बनाएंगे आप सबको बहुत पसंद और मेरी ये रेस्पी आपको पसंद आए तो मेरी वीडियो को प्लीज लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेला इकन दबाना ना भूलिएगा तो यहां पर देखे मैंने भिंडी को इस तरीके से धोके बड़े टुकडों में कट कर लिया है और यहां पर तीन मीडियम साइस की प्यास ली थी उसको कट करके उसके छिलके अलग कर लिया है और यह जो बीच का हिस्सा राता है उसे हम डाल देंगे मिकसर जार में इसके बाद हम 5-6 हरी मिर्चे डाल रहे हैं आप अपने पसंद से तीखा रख सकते हैं थोड यहां पर निकाल लिया है मैंने अब चलते हैं आगे का काम करते हैं तो कडाही रख दी है गैस पे और कडाही के गरम होते ही हम डालेंगे थोड़ा सा तेल तो स्रिफ 1 टीस्पून ओयल हमने डाला है इसमें आप अपने पसंद का जो भी ओयल खाते हैं ले सकते हैं सरसो का त तो यह देखे प्याज भून चुकी है तो मैं इसे अलग प्लेट में निकाल लेती हूं और इसमें बिल्कुल ऑगर डालने की जरूत नहीं है जो इसमें तेल बचा है इसी में हम डाल देंगे कटी हुई भिंडी तो देखे भिंडी को इस तरीके से हमने बड़े-बड़े पी और बहुत ही अच्छी दिखे भिंडी हमारी भुनने के बाद भी तो यहां पर देखे हमने डाल दिया है और अब इसे थोड़ी देर तक इसी तरीके से चलाएंगे और ढ़क के पकने देंगे गैस की फ्लेम को मीडियम पर ही रखेंगे यह देखे अब हम एक बार खोल के द निकाल लेती हूँ तो यह देखी आपे निकाल लिया है और अब डालेंगे टू टेबल इस्पून ओयल थोड़ा से जीरा डाल देती हूँ तड़के में और जीरा डालने के बाद मैं डालूंगी यह मसाला जो मैंने प्याज लहसन हरी मिर्श पीस के रखी थी उसे डाल दि इसी तरीके से भिंडी की सबजी बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट सबजी बन के तयार होती है और बड़े तो बड़े बच्चे भी भिंडी खाना सुरू कर देंगे तो यहाँ पर देखे मैंने प्याज को भुन लिया है कलर चेंज हो चुका है तो मैं डाल रही हूँ ह देखे इन सारे मसालों को हम एक मिनट तक इसी तरीके से भुन लेंगे बहुत देर तक भुनने की जरूत नहीं है तो मसाले जल जाएंगे इसके बाद मैं डाल देती हूँ पीसा हुआ टमाटर तो यहाँ पे दो से तीन टमाटर मैंने अच्छे से पीस लिया था मिकसर जार मैं उसे डाल दिया है और इसे डालने के बाद हमें अच्छे से भुनना है जब तक कि इसका कलर चेंज ना होने लगे तो यहाँ पे देखे हमने थोड़ा सा नमक भी डाल दिया है और नमक डालने के बाद हम अच्छे से भुन रहे हैं क्योंकि टमाटर डाला है नमक डालने आप ग्रेवी इसी साप्से रखेगा जैसी ग्रेवी आपको पसंद है ज्यादा याकम इसके बाद एक अशे ही कटा हुआ टमाटर डाल चुके बहुं अब पकाएंगे क्योंकि मैंने 80% भिंडी पहले ही भून ली थी अब देखिए 2 मिनट के बाद मैं खोल के इसे देख लेती हूं और यह हमारी सब्जी देखे लगभग तयार है तब हम डालेंगे इसमें प्याज जो प्याज हमने भून के रखी थी उसे भी मैंने इसमें डाल दिय है और डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लिया है यह देखिए इस तरीके से यहां पे हम सब्जी को बहुत ज्यादा चलाएंगे नहीं नहीं तो यह जो भिंडी है वो टूट जाएगी अब इसे ढग दिया है 30 सेकेंड के लिए और 30 सेकेंड के बाद देखिए जो मसाले ह हैं भिंडी है बहुत अच्छे से पक चुकी है आपको मैं नस्दीक से दिखाती हूँ बहुत ही अच्छी खुस्बू आ रही है सब्जी से बहुत ही टेस्टी सब्जी बन के तयार हुई है तो अब हम डालेंगे थोड़ा सा बारी कटा हुआ धनिया और उसके बाद हम डाल क्योंकि मैंने अभी तक इस सब्जी में गरम मसाला नहीं डाला था तो यहां पर बहुत थोड़ा सा ही गरम मसाला डाला है दोनों चीजों को अच्छे से मिला लेंगे और यहां पर अब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और सब्जी को सर्फ कर लेंगे तो आप देख पा रहे होंगे आप इसे पूरी से खाएं पराठे से खाएं या फिर दाल चावल के साथ खाएं यह सब्जी बहुत ही स्वादिश्ट लगती है मेरी यह सब्जी की रेस्पी आपको पसंद आई हो तो पीडियो को प्लीज लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को मिलते हैं नई रेस्पी में बाई बाई